आज मैं आप लोग को डिजाइन और सूट बनाना बताऊंगे किस तरह से आप लोग को प्लैन फैब्रिक पर्चेस करके गोटा पट्टी का यूज करना है यहाँ पर आप लोग को जैसे नॉर्मल कुर्थी सिलने वैसी सिलने यह चाक और दावन पर आपको 2 इंचिस का मार्ज अपर की साइड से लगाती है आप लोग देख लीजिएगा मैं आपको सिर्फ समझाने की कोशिश करूंगी कि चाक से दामन की तरफ में लेते हुए जा रही हूं इसे और जो आपकी 2 इंचिस की जो आपने टेट्रों उसके अंदर फिल करी थी कुट्ती के अंदर तो उसमे आपको जगा चोड़ने क्योंकि यह डिजाइन आपको तीन लेयर जो करनी है उससे बनाना आपको त्री लेयर करके फर्स मेरी कंप्लीट हो चुकी है और अगयन मुझे यहां पे गोटे का यूज कर रही हूं मैं आप लोग को दिखा रही हूं इस तरह से आप लोग को किसी बी कलर कर ले सकते हैं बट यह कलर मुझे बहुत जादा अच्छा लगा है मैं अपना परसंटरी बता रही हूं मुझे बहुत जादा अच्छा लगता है मैं एक दो सूट और भी बनाएं इस कलर के तो इस तरह से मैं थोड़ा गैब देते हुए यहां पर फिल कर रही हूं आप लोग चाक और डामन के साइड में देख लीजिएगा यहां पर मैंने किस तरह से डिजाइन बनाया है यह चाक से लेते हुए मैंने पूरा खतम नहीं किया है बस इसी को फोल्ड करके यहां से चाक बश्वाइन पूरों को घांने यहां बन करें यहां पे मैंने इसे चाक होते है ना हमारे वहां आप लोग गरारा आप कुछ भी बना सकते हैं जो आपको अच्छा लगता है इस तरह से मैंने यहां पर सिर्पर लेयर ही बनाई है यह देखे इसका फाइनल लुक ऐसा है यह कुर्टे के चाक और दामन पर है और स्लीव पर मैंने यहां यह तो चाक और दामन हो गए इसके ठी अपको स्लीव दिखा देती हुं तो यह रहीं स्लीव मैंने इस तरहां से थोड़ी जादा लगाई हैं यह पर थी लेयर्श ही हैं लेकिन स्लीव में जादा लेयर्स की हैं इस तरह आपका डिजाइन बन कर त्यार हो जाएगा गाइस ऑफ़ इवप गाइस यह वीडियो के ल भी फोल्ड करके लगा दिया था थैंक्यू सो मज़ गाइस वीडियो कंप्लीट देखने के लिए बाबाई